हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 14 मई 2019 और यह हमारी एक सौ तिरपनवीं क्लास है। 12 इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। हाल ही में कब विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 11 मई। हाल ही में 11 मई को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया है। दोस्तों, आपको बता दें इस दिवस का उद्देश्य प्रवासी पक्षियों से संबंधित मुद्दों के बारे में चिंतन करना है, साथ ही उनके संरक्षण पर भी ध्यान देना है। दोस्तों, आपको 2019 में विश्व प्रवासी दिवस की जो थीम है उसके बारे में बता दें, इसकी थीम है पक्षियों की रक्षा करो, प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान बनाओ। तो इतना आपको इस विश्व प्रवासी दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन कर्नाटक हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है अभय श्रीनिवास ओका। हाल ही में अभय श्रीनिवास ओका कर्नाटक हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। दोस्तों, आपको बता दें राज्यपाल वाजुभाई वाला ने अभय को शपथ दिलाई है इस पद के लिए। जनवरी 2019 में कर्नाटक हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश बनाया गया था, तब से ये पद खाली है और अब अभय श्रीनिवास मुख्य न्यायाधीश होंगे कर्नाटक हाई कोर्ट के। दोस्तों, अब बात आई है कर्नाटक की, तो आपको कर्नाटक के बारे में बता दें कर्नाटक की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। राज्यपाल है बैजूभाई बाला। कर्नाटक के सीएम हैं या मुख्यमंत्री हैं एच डी कुमार स्वामी और कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु। तो दोस्तों, इतना आपको कर्नाटक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आईपीएल का खिताब किसने जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है मुंबई इंडियंस। हाल ही में आईपीएल 2019 का खिताब मुंबई इंडियंस टीम ने जीता है। दोस्तों, आपको बता दें फाइनल मैच में मुंबई इंडियंस ने चेन्नई सुपर किंग्स को एक रन से हराया है। फाइनल मैच में जसप्रीत बुमराह जो एक बॉलर हैं, इन्हें मैन ऑफ द मैच चुना गया है। दोस्तों, मुंबई एक अकेली टीम है जो चार बार यह आईपीएल का खिताब अपने नाम किया है। दोस्तों, आपको आईपीएल से जुड़े जितने भी इंपोर्टेंट क्वेश्चन हैं उसका वीडियो 16 तारीख को लॉन्च किया जाएगा, जिसमें 2019 आईपीएल के जितने भी आईएमपी क्वेश्चन हैं उनके बारे में आपको बताया जाएगा।
दोस्तों, फिलहाल हम बात करते हैं आईपीएल की कुछ इंपोर्टेंट। दोस्तों, आईपीएल का full form Indian Premier League होता है। इसका पहला संस्करण 2008 में खेला गया था। कुल आठ टीमें हैं आईपीएल में। दोस्तों, अभी तक सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज हैं लसित मलिंगा और मुंबई चार बार और चेन्नई तीन बार यह आईपीएल खिताब अपने नाम कर चुकी हैं। तो इतना आपको आईपीएल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रीमियर 2019 का खिताब किसने जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है मैनचेस्टर सिटी। हाल ही में मैनचेस्टर सिटी ने प्रीमियर 2019 का खिताब अपने नाम किया है। दोस्तों, लास्ट ईयर भी मैनचेस्टर ने ही यह अवार्ड जीता था। दूसरे नंबर पर टीम रही है लिवरपूल। दोस्तों, आपको बात बता दें प्रीमियर 2019 के बारे में, तो इसे इंग्लिश प्रीमियर लीग के नाम से भी जाना जाता है और इंग्लिश प्रीमियर लीग की स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। कुल 20 टीमें इस टूर्नामेंट में हिस्सा लेती हैं। दोस्तों, मैनचेस्टर एकमात्र ऐसी टीम है जो सबसे ज्यादा तेरह बार यह खिताब जीत चुकी है। तो इतना आपको इंग्लिश प्रीमियर लीग या प्रीमियर लीग 2019 के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय सेना ने 2019 वर्ष को year of next on kin के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? दोस्तों, यहाँ पर सेना है तो इसका सही ऑप्शन है भारतीय थल सेना। हाल ही में भारतीय थल सेना ने 2019 के वर्ष को year of next of kin के रूप में मनाने की घोषणा की है। दोस्तों, अब ये year of next of kin क्या है, आपको इसके बारे में बता दें। इस दिवस का उद्देश्य शहीद हुए सैनिक, एक्स सर्विसमैन और कार्यरत सैनिकों के घर पहुंचकर उन्हें वित्तीय लाभ और कल्याणकारी योजनाओं के बारे में जानकारी देना है। 2018 में जो भारतीय सेना दिवस का वर्ष था उसका नाम था year of disabled in the line of duty. यह 2018 में घोषित किया गया था और 2019 में यह year of next of kin घोषित किया गया है। तो इतना आपको इस वर्ष के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है भारतीय सेन थल सेना की, तो आपको इसके बारे में बता दें। दोस्तों, भारतीय थल सेना की स्थापना 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में की गई थी। इसका मोटो है सर्विस बिफोर सेल्फ। और आपको बता दें 15 जनवरी को इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है। तो इतना आपको भारतीय थल सेना या इंडियन आर्मी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संडे टाइम रिच लिस्ट 2019 की लिस्ट में कौन यूके के सबसे धनी व्यक्ति बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है हिंदुजा बंधु। हाल ही में हिंदुजा बंधु संडे टाइम रिच लिस्ट 2019 की रिपोर्ट में सबसे धनी व्यक्ति बनी है यूके के। दोस्तों, आपको बता दें, हिंदुजा बंधु में श्री और गोपी हिंदुजा हैं। ये भारतीय मूल के हैं और यूनाइटेड किंगडम में सबसे अमीर व्यक्ति हैं। इनकी कुल संपत्ति 22 अरब पौंड है। दोस्तों, दूसरे नंबर पर हैं डेविड साइमन रियूवेन। ये भी भारतीय मूल के दोनों भाई हैं और ये सेकंड नंबर पर हैं। इनकी जो कुल संपत्ति है वह है अठारह दशमलव छह आठ अरब पाउंड। दोस्तों, ये हिंदुजा बंधु हिंदुजा समूह के संस्थापक हैं और इसकी स्थापना इन्होंने 1914 में की थी। तो इतना आपको इस लिस्ट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 12 मई। हाल ही में 12 मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया गया है। दोस्तों, यह दिवस विश्व नर्सिंग के संस्थापक फ्लोरेंस नाइटिंगेल को याद में मनाया जाता है। इस वर्ष यानी 2019 में अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस की जो थीम थी वो आपको याद रखनी है। इसकी थीम थी nurse a voice of Lord health for all. तो इतना आपको नर्स दिवस के बारे में याद रखना है। दोस्तों, एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, इस अवसर पर भारतीय राष्ट्रपति ने पूरे देश के नर्सिंग कर्मियों को भक्ति, ईमानदारी और समर्पण करुणा के साथ की गई निस्वार्थ सेवा के लिए राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड प्रदान किए हैं। तो इतना आपको इंटरनेशनल नर्स डे के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे छिंदवाड़ा का कलेक्टर बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है भरत यादव। हाल ही में भरत यादव को छिंदवाड़ा का नया कलेक्टर बनाया गया है। दोस्तों, आचार संहिता का उल्लंघन करने पर ललित कुमार दाहिमा को छिंदवाड़ा कलेक्टर पद से हटाया गया था और उनकी जगह अब भरत यादव छिंदवाड़ा के नए कलेक्टर होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे शहडोल का कलेक्टर पद से हटाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है श्रीनिवास शर्मा। हाल ही में श्रीनिवास शर्मा को शहडोल के कलेक्टर पद से हटाया गया है। दोस्तों, इनकी जगह शेखर वर्मा को शहडोल का नया कलेक्टर बनाया गया है। तो आपको याद रखना है, शेखर शर्मा होंगे शहडोल के नए कलेक्टर। अब दोस्तों, ये दोनों क्वेश्चन आपको ऐड करके बता दें, जो लास्ट क्वेश्चन था वो और ये जो ये दोनों कलेक्टर थे जिनका नाम है ललित कुमार दाहिमा और एक ये श्रीनिवास शर्मा। इन दोनों को छिंदवाड़ा और शहडोल के कलेक्टर पद से हटाया गया है और इनकी जगह शहडोल के कलेक्टर होंगे शेखर वर्मा और छिंदवाड़ा के कलेक्टर होंगे भरत यादव। तो इतना आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है। इन दोनों को हटाने का रीजन है, ये दोनों आचार संहिता का उल्लंघन कर रहे थे, जिस कारण चुनाव आयोग ने इन्हें हटा दिया है और तत्काल आमद देने को कहा गया है। साथ ही इनकी नवीन पदस्थापना मंत्रालय में की गई है। तो आपको इन दोनों के नाम याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किक बॉक्सिंग, कबड्डी, दौड़ और स्केटिंग के लिए ग्रीष्मकालीन शिविर कहाँ लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सिवनी में। हाल ही में सिवनी में किक बॉक्सिंग, दौड़ और स्केटिंग के लिए ग्रीष्मकालीन शिविर लगाया गया है। दोस्तों, युवा और खेल कल्याण विभाग के द्वारा यह शिविर सिवनी पुलिस लाइन में लगाया गया है। दोस्तों, अब बात आई है सिवनी की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सिवनी जिले के बारे में बता दें। दोस्तों, सिवनी जबलपुर संभाग का एक जिला है और Madhya Pradesh के लखनऊ के नाम से सिवनी को जाना जाता है। सियोना नामक वृक्ष के बहुतायत होने के कारण इसका नाम सिवनी पड़ा है। बेनगंगा जिले की जीवन धारा कही जाती है। दोस्तों, एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बाँध भीमगढ़ में बेनगंगा नदी पर बनाया गया है। दोस्तों, इस नदी का उद्गम स्थल मुंदारा है। दोस्तों, बांदोल में औद्योगिक विकास केंद्र है और पेंच राष्ट्रीय उद्यान जिसमें टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट है, यह सिवनी जिले में ही स्थित है। बरगी व अपर बेनगंगा ये प्रमुख परियोजनाएँ हैं सिवनी जिले में। मैराथन का मेला और वन विद्यालय लखनादोन में सिवनी में ही बनाया गया है। तो इतना आपको सिवनी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीसीसीआई लोकपाल ने बदला शिकायतों का तरीका, वह क्या है? यहाँ पर दोस्तों क्या है जो तरीका बदला गया है वह क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है लिखित पत्र देकर शिकायत करें। बीसीसीआई लोकपाल ने हाल ही में शिकायत करने वालों के लिए तरीका बदला है। अब आपको शिकायत लिखित पत्र देकर करनी होगी। दोस्तों, इससे पहले हम ईमेल से शिकायत कर सकते थे, लेकिन अब ईमेल के साथ लिखित पत्र भी देना होगा। लिखित पत्र की दो कॉपियाँ भेजनी होंगी बीसीसीआई ऑफिस। साथ ही इसमें नाम, पता, Aadhaar number, phone, telephone number, pin code, पिता का नाम, ये सब भी पत्र में लिखना होगा। दोस्तों, आपको बता दें, यह भी बताना जरूरी होगा कि जो आपको शिकायत या सूचना दे रहे हो उसका शुरुआती बिंदु क्या है, यानी स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ है, क्या है, इसके बारे में भी आपको डिटेल में जानकारी देनी होगी उस पत्र में। तो इतना आपको बीसीसीआई की नई शिकायतों की अपडेट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने यूनिसेफ का रेडियो फॉर चाइल्ड अवार्ड जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है आरजे बिनी। हाल ही में आरजे बिनी ने यूनिसेफ का रेडियो फॉर चाइल्ड अवार्ड जीता है। दोस्तों ये 94.3 यानी चौरानवे दशमलव तीन माई एफएम में आरजे है। इन्हें यूनिसेफ के best RJ link in child abuse के अवार्ड से नवाजा गया है। बच्चों से जुड़ी हिंसा के मुद्दों को उठाने के लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया है। दोस्तों ये Madhya Pradesh के इंदौर की रहने वाली हैं। इससे पहले इन्हें न्यूयॉर्क फेस्टिवल और आईआरएफ का नेशनल अवार्ड जीतकर देश के साथ Madhya Pradesh का नाम भी रोशन कर चुकी हैं। तो इतना आपको आरजे बिनी के बारे में याद रखना है। दोस्तों अब बात करते हैं जो प्रीवियस डे का क्वेश्चन था। तो क्वेश्चन था किस एयरपोर्ट को देश का पहला कार्बन मैनेजमेंट सर्टिफाइड एयरपोर्ट बनाने की तैयारी शुरू हुई है, जिसका सही ऑप्शन था देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट इंदौर। दोस्तों अब क्वेश्चन ऑफ द डे की बात करें तो यह क्वेश्चन है किस दूध संघ ने Madhya Pradesh प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के साथ समझौता किया है? तो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दें। साथियों आपको बता दें हमारा एक मुहिम जिसके बारे में मैंने आपको रोज बताता हूं, कम से कम एक पेड़ आप जरूर लगाएं और यह अपने परिवार दोस्तों के साथ शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।